नमस्कार दोस्तों, GkArjunsir YouTube channel पे आपका एक बार फिर स्वागत है UP TGT 2022 इतिहास प्रैक्टिस सेट एक सौ उनतालीस में। तो चलिए वीडियो प्रारंभ करते हैं। वीडियो प्रारंभ करने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट, अभी तक आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज इस चैनल को सब्सक्राइब करें। सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन की घंटी को क्लिक करना ना भूलें, ताकि जब भी मैं अगला वीडियो अपलोड करूं उसकी नोटिफिकेशन आपके मोबाइल पर सबसे पहले पहुंचे। तो चलिए वीडियो प्रारंभ करते हैं। हाँ, अगर आप लोग इसे पिछला प्रैक्टिस सेट देखना चाहते हैं 138 तक, तो उसका एक प्लेलिस्ट बना हुआ है जिसका नाम है UP TGT इतिहास। उस प्लेलिस्ट का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दिया हूं, तो वहां से भी आप लोग देखना चाहें तो देख सकते हैं। तो चलिए वीडियो प्रारंभ करते हैं। पहला क्वेश्चन इसमें, खम्स किस प्रकार का कर था? खम्स जो है किस प्रकार का कर था? भूमि कर, बिक्री कर, आयकर या युद्ध में लूटा हुआ माल। तो खम्स जो है किस प्रकार का कर था? तो ये था युद्ध में लूटा हुआ माल। यानी जब युद्ध होता था तो उसमें जो धन जो लूटे जाते थे, खजाने लूटे जाते थे, वो संपत्ति का एक बटा पाँच भाग जो है सुल्तान का अधिकार होता था, एक बटा पाँच सुल्तान ले लेता था और चार बटा पाँच भाग जो है सैनिक आपस में बांट लेते थे। इसी को खम्स कहा जाता था और खम्स जो है युद्ध में लूटा हुआ माल था। क्वेश्चन नंबर दो है, जिम्मी किसे कहते थे? जिम्मी तुर्क मुसलमान को, भारतीय मुसलमान को, या जजिया देने वाले हिंदू को, या विदेशी को। जिम्मी किसे कहते थे? जिम्मी जो है जजिया देने वाले हिंदू को कहा जाता था। जजिया मतलब होगा सुल्तान की संरक्षित प्रजा, यानी जो लोग जजिया कर देते थे उसके बदले में राज्य उन्हें जीवन और संपत्ति की सुरक्षा प्रदान करता था, उसी को जिम्मी कहा जाता था। तो जजिया देने वाले हिंदू थे जिन्हें जिम्मी कहा जाता था। क्वेश्चन नंबर तीन है, बलबन द्वारा पराजित बंगाल का शासक कौन था? बलबन द्वारा पराजित बंगाल का शासक कौन था? शेर खां, तुगरिल खां या महमूद खां या इमरान खां। तो बलबन द्वारा पराजित जो है बंगाल का शासक का नाम था तुगरिल खां। बीस का राइट आंसर हो जाएगा तुगरिल खां। तो बंगाल के इक्तादार था तुगरिल खां और इसने किया था विद्रोह बारह सौ उन्यासी ईस्वी में, और बलबन स्वयं सेना लेकर गया था और तुगरिल खां को जो है पराजित किया था। तो तुगरिल खां था ये। क्वेश्चन नंबर चार है, बलबन के प्रशासन में दीवान अर्ज कौन था? दीवान अर्ज, वित्त मंत्री, विदेश मंत्री, रक्षा मंत्री या खेल मंत्री। दीवाने अर्ज क्या था? तो दीवाने अर्ज था एक प्रकार से रक्षा मंत्री। इसका राइट आंसर सी हो जाएगा इसमें, रक्षा मंत्री, सैन्य विभाग था ये। क्वेश्चन नंबर पांच है, बलबन ने अपने दरबार में फांसी रीति और एवं शिष्टाचार क्यों लागू किया था? लागू है ये। बलबन ने अपने दरबार में फारसी रीति एवं शिष्टाचार क्यों लागू किया था? दिया है सुल्तान की गरिमा बढ़ाने हेतु, शरीयत लागू करने हेतु, या तुर्की भाषा के बहिष्कार हेतु, या मान्यता प्राप्त करने हेतु। इसमें आपका राइट आंसर ए सही होगा, सुल्तान की गरिमा बढ़ाने हेतु। क्वेश्चन नंबर छह है, रजिया सुल्तान की विफलता का प्रमुख कारण क्या था? रजिया सुल्तान की विफलता का प्रमुख कारण क्या था? मंगोल आक्रमण, राजपूत विद्रोह या तुर्क सामंतों का षड्यंत्र या बीमारी थी। तो इसमें आपका राइट आंसर सी सही होगा, तुर्क सामंतों का षड्यंत्र। क्योंकि जो है रजिया सुल्तान जो है भारत में पहली बार स्त्री के संबंध में इस्लाम की परंपराओं को उल्लंघन किया था और इसी के विरुद्ध जो है तुर्क सामंतों ने जो है षड्यंत्र रचा और उसका पतन किया था। सी इसका आपका राइट आंसर होगा इसमें। क्वेश्चन नंबर सात है, इल्तुतमिश को खलीफा द्वारा कब मान्यता मिली? इल्तुतमिश को खलीफा द्वारा कब मान्यता मिली? बारह सौ उनतीस, बारह सौ इकतीस, बारह सौ तीस या बारह सौ बत्तीस। तो इल्तुतमिश को खलीफा द्वारा मान्यता मिली थी कब? बारह सौ उनतीस ईस्वी में, फरवरी बारह सौ उनतीस में खलीफा द्वारा इल्तुतमिश के पद की स्वीकृति मिली थी। तो बारह सौ उनतीस इसका डेट सही है। क्वेश्चन नंबर आठ है, यह किसने लिखा है कि अलाउद्दीन खिलजी द्वारा इतना रक्त बहाने का दोषी है जितना कि फैरी ने कभी भी नहीं बहाया था? फैरी नहीं है, फैरो है। फैरो ने कभी भी नहीं बहाया था। अमीर खुसरो, मिनहाजुस सिराज, आमिर हसन, जियाउद्दीन बर्नी। ये किसका कथन है कि अलाउद्दीन खिलजी इतना रक्त बहाने का दोषी है जितना कि फैरो ने कभी भी नहीं बहाया था? तो ये कथन है अमीर खुसरो का। इसका राइट आंसर ए सही होगा इसमें, अमीर खुसरो। क्वेश्चन नंबर नौ है, सेनापति जफर खान ने दो मंगोल आक्रमणों को कब विफल कर उसे परास्त किया था? सेनापति जफर खान ने दो मंगोल आक्रमणों को कब विफल कर उसे परास्त किया था? बारह सौ बानवे से तिरानवे, तिरानवे, चौरानवे से पंचानवे या तिरानवे से चौरानवे या बारह सौ संतानवे से बारह सौ अंठानवे।
सेनापति जफर खान ने दो मंगोल आक्रमणों को कब विफल किया था और उसे परास्त किया था? तो ये था दो सफल आक्रमण बारह सौ संतानवे और बारह सौ अंठानवे। डी इसका राइट आंसर होगा इसमें। क्वेश्चन नंबर दस है, विजयनगर राजा कृष्णदेव राय सिंहासन पर बैठे, ये पूछ रहा है, यहाँ पर कुछ छूट गया है। गद्दी पर कब बैठे थे? विजयनगर के राजा कृष्णदेव राय गद्दी पर कब बैठे थे? 1501, 1505, 1509 या 1529। इसका राइट आंसर हो जाएगा सी, 1509 ईस्वी में कृष्णदेव राय गद्दी पर बैठे थे। 1509 से 1529 तक इनका कार्यकाल था कृष्णदेव राय का। क्वेश्चन नंबर 11 पर आते हैं, निर्गुण संत मत का प्रथम प्रतिपादक कौन था? कबीर, रविदास, नानक या तुलसीदास? तो निर्गुण संत मत का प्रथम प्रतिपादक कौन थे? तो ये इसमें होगा आपका right answer A Kabir. Question number 12 है, यह किसने कहा था कि शाही मुकुट का प्रत्येक मोती निर्धन किसानों की आंखों से बहा जमा हुआ रक्त है? अमीर खुसरो, नानक, कबीर या अबुल फजल? इसमें आपका राइट आंसर ए सही है, अमीर खुसरो। यानी अमीर खुसरो ने कहा था कि शाही मुकुट का प्रत्येक मोती निर्धन किसानों की आंखों से बहा जमा हुआ रक्त है। अमीर खुसरो का ये उपरोक्त कथन। क्वेश्चन नंबर तेरह पर आते हैं, द्वार समुद्रम किस दक्षिण भारतीय राज्य का राजधानी थी? दक्षिणी राज्य का द्वार समुद्र किस दक्षिणी राज्य की राजधानी थी? काकतीय, पांड्य, यादव या होयसल? इसके राइट आंसर हो जाएगा डी इसमें होयसल की। क्वेश्चन नंबर चौदह है, पुर्तगाली गवर्नर अल्बुकर्क ने अल्बुकर्क ने यहाँ पर सन है, सन में यानी किस सन में गोवा को जीतकर अपनी राजधानी बनाया था? 1507, 1509, 1508 या 1510? इसका राइट आंसर हो जाएगा डी 1510 में। क्वेश्चन नंबर 15 है, वास्को डी गामा किस वर्ष में कालीकट पहुंचा था? तो काफी आसान सवाल है, चौदह सौ अंठानवे ईस्वी इसका आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर 16 पर आते हैं, तुलसीदास ने रामचरितमानस की रचना किस भाषा में की थी? अवधी, भोजपुरी, ब्रजभाषा या खड़ी बोली? इसमें आपका राइट आंसर ए सही होगा। तुलसीदास ने जो है रामचरितमानस की रचना किस भाषा में की थी? अवधी भाषा में की थी, अवधी भाषा में।
क्वेश्चन नंबर सत्रह है, किस सिख गुरु ने आदि ग्रंथ का संकलन करवाया था? अर्जुन देव, गोविंद सिंह, गुरु नानक, हरगोविंद। तो आदि ग्रंथ का संकलन गुरु अर्जुन देव ने कराया था। ए इसका राइट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर अठारह है, एतमादुद्दौला का मकबरा किसने बनवाया था? अकबर, सॉरी जहांगीर, अकबर, नूरजहां या शाहजहां? एतमादुद्दौला का मकबरा किसके द्वारा बनाया गया था? तो ये बनाया था नूरजहां ने। इसका राइट आंसर सी हो जाएगा नूरजहां। एतमादुद्दौला का मकबरा आगरा में है और इसकी पुत्री थी एतमादुद्दौला जिसका नाम था नूरजहां और जहांगीर की पत्नी थी, जिसने ये मकबरा बनवाया था आगरा में। क्वेश्चन नंबर उन्नीस है, अकबर ने बुलंद दरवाजे का निर्माण अपनी विजय की स्मृति में करवाया था। किस विजय की स्मृति में करवाया था ये पूछा जा रहा है। काबुल, गुजरात, बंगाल या गोंडवाना। इसमें आपका राइट आंसर बी सही है, गुजरात विजय की स्मृति में बुलंद दरवाजे का निर्माण कराया था। क्वेश्चन नंबर बीस है, औरंगजेब द्वारा राजा की उपाधि धारण करना उसकी किस प्रवृत्ति का प्रतीक था? औरंगजेब द्वारा गाजी है, यहाँ पर राजी नहीं है, इसको गाजी पढ़िएगा आप लोग। औरंगजेब द्वारा गाजी की उपाधि धारण करना उसकी किस प्रवृत्ति का प्रतीक था? सहिष्णु, जन कल्याण, दानी, असहिष्णु एवं जिहादी। इसका राइट आंसर डी सही हो जाएगा, असहिष्णु एवं जिहादी। क्वेश्चन नंबर इक्कीस है, औरंगजेब ने किस वर्ष जजिया कर लागू किया था? सोलह सौ अंठावन, सोलह सौ सत्तर, सोलह सौ अड़सठ, सोलह सौ उन्यासी। इसका राइट आंसर डी हो जाएगा सोलह सौ उन्यासी में। क्वेश्चन नंबर बाईस है, सन में कंधार शाहजहां के अधिकार से निकल गया। कब जो है कंधार शाहजहां के अधिकार से निकल गया था? सोलह सौ अड़तीस, सोलह सौ उनतालीस, सोलह सौ चौंसठ, सोलह सौ बासठ। इसमें आपका राइट आंसर हो जाएगा डी, सोलह सौ बासठ ईस्वी में। क्वेश्चन नंबर तेईस है, इंग्लैंड के शासक जेम्स प्रथम का कौन शासकीय राजदूत जहांगीर के दरबार में आया था? हाकिंस, एडवर्ड्स, सर थॉमस या सर वाल्टर स्कॉट। इसमें आपका राइट आंसर हो जाएगा ए हाकिंस। हाकिंस आया था सोलह सौ आठ से सोलह सौ तेरह तक रहा ये भारत में एक व्यापारी के रूप में। क्वेश्चन नंबर चौबीस है, हल्दी घाटी के युद्ध में पराजित होने के बाद भी राणा प्रताप का नाम सम्मान से क्यों लिया जाता है? उनकी सेना विशाल थी, उसके पास बहुत संपत्ति थी, वे बड़े रूपवान थे, वे शौर्य और देशभक्ति के प्रतीक थे। इसमें आपका राइट आंसर डी सही होगा, वे शौर्य एवं देशभक्ति के प्रतीक थे।
क्वेश्चन नंबर 25 है और अंतिम क्वेश्चन है, अकबर के आक्रमण के विरुद्ध चित्तौड़गढ़ की रक्षा कौन कर रहा था? उदय सिंह, राणा प्रताप, जयमल या मान सिंह? इसमें आपका राइट आंसर सी हो जाएगा, जयमल। ये थे वीडियो आज के लिए। तो उम्मीद करता हूं कि वीडियो आपको पसंद आया होगा। पसंद आए तो इसको लाइक करें, अपने दोस्तों के यहाँ अधिक से अधिक शेयर करें। धन्यवाद दोस्तों। जय हिंद, वंदे मातरम।